नमस्कार, मैं काजल और आप इस वक्त देख रहे हैं Jan Sandesh Times. ज्ञानवापी के तहखाने में पूजा पाठ के विरोध में जहां गुरुवार को दालमंडी, नई सड़क और अन्य मुस्लिम बाहुल्य इलाकों में दुकानें बंद नजर आई, वहीं जुमे की नमाज के दिन यानी आज शुक्रवार को भी मुस्लिम समाज आक्रोश में नजर आ रहा है। मुस्लिम समाज ने शुक्रवार को भी वाराणसी बंद करने का ऐलान कर दिया है और उन्होंने सिर्फ जुमे की नमाज पढ़ने और मस्जिद में दुआखानी करने की अपील सभी मुस्लिम लोगों से की है। इसको लेकर प्रशासन भी हाई अलर्ट पर नजर आ रहा है। वाराणसी के साथ साथ पूरे उत्तर प्रदेश में अलर्ट जारी कर दिया गया है। ज्ञानवापी के तहखाने में पूजा पाठ और उसके विरोध में मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्रों में दुकान बंदी और शुक्रवार को होने वाली जुमे की नमाज को लेकर कमिश्नरेट पुलिस अलर्ट मोड में नजर आ रही है। पुलिस अपनी पैनी नजर चप्पे चप्पे पर बनाए रखी है। इतना ही नहीं, वाराणसी शहर के सभी संवेदनशील इलाकों में पुलिस द्वारा फ्लैग मार्च किया जा रहा है। खासतौर पर ज्ञानवापी और काशी विश्वनाथ मंदिर के संपूर्ण परिसर को छावनी में तब्दील कर दिया गया है। पुलिस लगातार वहां पर गश्त करती नजर आ रही है। वहीं इस मामले को लेकर पुलिस काफी एहतियात भी बरत रही है। इसके बारे में बताते हुए दशाश्वमेध क्षेत्र की एसीपी प्रज्ञा पाठक ने जानकारी दी। उन्होंने बताया कि वाराणसी में शुक्रवार को जुमे की नमाज को देखते हुए सावधानी बरती जा रही है। वाराणसी शहर के सभी संवेदनशील इलाकों में पुलिस बल द्वारा लगातार फ्लैग मार्च किया जा रहा है। शहर हाई अलर्ट पर है, साथ ही साथ पूरे उत्तर प्रदेश में भी अलर्ट जारी किया गया है और सभी लोगों से किसी भी प्रकार की अफवाह में ना पड़ने की अपील की जा रही है। आपको बताते चले कि जिला न्यायालय के आदेश पर व्यास जी के तहखाने में शुरू हुए पूजा पाठ के विरोध में मुस्लिम समाज शांतिपूर्ण तरीके से वाराणसी की सभी दुकानों को बंद करके और सिर्फ दुआ खानी करने की अपील कर रहा है। और इसके साथ ही इन सभी चीज़ों को देखते हुए पुलिस भी काफ़ी अलर्ट मोड में नजर आ रही है। साथ ही साथ बताते चले कि अंजुमन इंतजामिया मसाजिद कमेटी के महासचिव और मुफ्ती बनारस अब्दुल बातिन नोमानी ने मुस्लिम समाज से वाराणसी में दुकानें बंद करने का ऐलान किया। उन्होंने सिर्फ जुमे की नमाज पढ़ने और मस्जिद में दुआ खाने की करने की अपील सभी से की। साथ ही साथ महिलाओं को घर में ही रहकर दुआ खानी करने की बात कही है। ऐसी तमाम खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे Jan Sandesh Times. नमस्कार।